दिल्ली को जल्द मिले मेयर, आपकी याचिका पर सुप्रीम कोर्ट ने LG ऑफिस और प्रोटेम स्पीकर को भेजा नोटिस। दिल्ली नगर निगम के मेयर पद का चुनाव जल्द कराने की मांग पर सुप्रीम कोर्ट ने LG ऑफिस और प्रोटेम स्पीकर सत्या शर्मा को नोटिस जारी किया। आम आदमी पार्टी के मेयर पद की उम्मीदवार शैली ओबेरॉय ने इसके लिए सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की है। कोर्ट ने दिल्ली सरकार और एमसीडी कमिश्नर को भी नोटिस जारी कर सोमवार तक जवाब मांगा है। शैली ओबेरॉय की ओर से वरिष्ठ वकील अभिषेक मनु सिंघवी बुधवार को चीफ जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता वाली बेंच के सामने पेश हुए। सिंघवी ने कहा कि हालांकि नगर निगम के चुनाव 4 दिसंबर को हुए थे, लेकिन दो महीने गुजरने के बावजूद अभी तक मेयर, डेप्यूटी मेयर और स्टैंडिंग कमेटी के सदस्य का चुनाव नहीं हो पाया है। संविधान के मुताबिक मनोनीत पार्षदों को वोट डालने का अधिकार नहीं है, लेकिन प्रोटेम स्पीकर उन्हें भी वोट डालने की इजाजत दे रहे हैं। अभिषेक मनु सिंघवी ने यह भी दलील दी है कि pro tem speaker Satya Sharma mayor, deputy mayor और स्टैंडिंग कमेटी के सदस्य का एक साथ चुनाव कराना चाहती है। ये असंवैधानिक है। पहले मेयर पद पर चुनाव हो, उसके बाद उनकी अध्यक्षता में डेप्यूटी मेयर और स्टैंडिंग कमेटी के सदस्य का चुनाव होना चाहिए। दिल्ली में एमसीडी का चुनाव पिछले साल चार फरवरी को हुआ था। सात फरवरी को चुनाव परिणाम भी घोषित हो गए, लेकिन दो महीने का वक्त गुजरने के बावजूद दिल्ली को अपना मेयर नहीं मिल सका है। एमसीडी की 6 जनवरी, 24 जनवरी और 6 फरवरी को हुई मीटिंग आप बीजेपी पार्षदों के हंगामे की भेंट चढ़ गई। बीजेपी के बीच टकराव की वजह LG की ओर से नियुक्त किए गए 10 मनोनीत पार्षद है। आप चाहती है कि मनोनीत पार्षदों को वोट का अधिकार नहीं मिले, जबकि बीजेपी उन्हें मतदान का हिस्सा बनाना चाहती है। प्रोटेम स्पीकर ने मेयर, डेप्यूटी मेयर और स्टैंडिंग कमेटी के सदस्य का चुनाव एक साथ कराए जाने की बात कही है। इस पर भी आम आदमी पार्टी का ऐतराज है। आप नेता शैली ओबेरॉय की ओर से दायर याचिका में मांग की गई है कि सत्या शर्मा को प्रोटेम स्पीकर के पद से हटाया जाए, एक हफ्ते के अंदर एमसीडी की मीटिंग बुलाई जाए और जब तक मेयर पद पर चुनाव ना हो जाए तब तक सदन स्थगित ना किया जाए। डेप्यूटी मेयर और स्टैंडिंग कमेटी के सदस्य के चुनाव मेयर की अध्यक्षता में हो और मनोनीत पार्षदों को वोटिंग का अधिकार ना दिया जाए।